कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज हम नया व्यंजन सीखने जा रहे हैं और वो नए व्यंजन का नाम है ञ। कौन सा व्यंजन है नया? ञ। व्यंजन ञ। बच्चों, एक बार बोल के दिखाओ। व्यंजन ञ। पहले हमने पांच व्यंजन सीखे और वो जो पांचों व्यंजन थे वो क वर्ग के व्यंजन थे। क वर्ग में कितने व्यंजन थे? पांच। क से कबूतर, ख से खत, ग से गदा, घ से घोंसला, अंग। अंग के लिए कोई भी पिक्चर नहीं है, उसका मतलब क्या है? कोई भी चित्र नहीं है। अंग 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 से खाली, बच्चों बजाओ ताली। हमने ये सीखा था। क वर्ग के पांचों व्यंजन साथ में दोहराएंगे। क ख ग घ अंग, क ख ग घ अंग। क वर्ग खत्म होने के बाद में दूसरा जो वर्ग आता है वो है च वर्ग, क्योंकि वो जो लाइन है उसमें पहला व्यंजन है च, सो वो च की लाइन होती है। च वर्ग, जिसे हम बोलते हैं च वर्ग। च वर्ग में भी पांच व्यंजन हैं। हमने अभी तक चार व्यंजन सीखे हैं। च से चप्पल, छ से छापा, ज से जहाज, झ से झुमके। जो मम्मा कानों में पहनती है वो झुमके। झुमके होने के बाद में दूसरा जो व्यंजन आता है वो व्यंजन है ञ। च छ ज झ ञ, व्यंजन ञ। य व्यंजन भी खाली होता है, उसके लिए भी कोई भी चित्र नहीं होता है, परंतु ये व्यंजन शब्दों के बीच में और शब्दों के अंत में यूज किया जाता है। जैसे कि शब्द है चांद। बच्चों ये दिख रहा है आपको, ये है चंद्र बिंदु, इसे चंद्र बिंदु बोलते हैं। और जो य की मात्रा है उसकी बजाय ये यूज किया जाता है। य अभी उससे शुरू होने वाले शब्द देखते हैं। चांद, चांद में ऊपर आपको ये चंद्र बिंदु दिखेगा। जब भी बड़े हो जाओगे तो आपको सब पढ़ने को आएगा। फिर जब भी आपको ये चंद्र बिंदु दिखेगा तो आपको समझ में आएगा कि ये य की मात्रा है। ये शब्द क्या है, ये पिक्चर क्या है? आंवला। आंवला में आ के ऊपर आपको चंद्र बिंदु दिखेगा, ये य की मात्रा है। सांप, सांप के ऊपर आपको चंद्र बिंदु दिखेगा, उसका मतलब है यहाँ य की मात्रा है। य च वर्ग का पांचवा व्यंजन है, आखिरी व्यंजन है और वो व्यंजन है परंतु वो खाली है। क्यों? क्योंकि उसके लिए कोई भी चित्र नहीं है, वो एक स्वर की तरह मात्रा के जैसे यूज किया जाता है।
अभी च वर्ग के पांचों व्यंजन देखेंगे। च, छ, ज, झ, ञ। एक बार और दोहराएंगे। च, छ, ज, झ, ञ। Now it's writing time. Now let's see how to write Vyanjan य। व्यंजन य लिखने के लिए बच्चों पहले आपको माई स्किल बुक, उसका मतलब है एमएसबी बुक लेनी है। उसके बाद में आप पेज नंबर थर्टी वन खोलोगे। पेज नंबर थर्टी वन खोलने के बाद में लेफ्ट कॉर्नर में आप डेट लिखोगे नाइन सेवन एंड ट्वेंटी। ऐसे डेट लिखने के बाद में आपको व्यंजन य कैसे लिखना है उसकी प्रैक्टिस करनी है। व्यंजन य लिखने के लिए बच्चों पहले आप पहली लाइन से तीसरी लाइन तक ऐसे सीधी लाइन बनाओगे। उसके बाद में जो दूसरी वाली लाइन है उसके ऊपर छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाना है। उसके बाद में आप सीधा सी बनाते हो, उसको उल्टा कैसे बनाते हैं? उल्टी साइड से स्टार्ट करते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो यहाँ से हमको आधा गोला शुरू करना है, जो दूसरी लाइन को टच, दूसरी लाइन के ऊपर से शुरू किया है। देखो वो दूसरी लाइन को टच नहीं कर रहा है। आधा गोला शुरू करके उसको नीचे तीसरी लाइन को टच करके ऊपर तक टच करना है, जो दूसरी लाइन को टच करेगा। और जो लास्ट स्टेप है वो है ऊपर की लाइन को डार्क करना। ये करना कभी भी ना भूले। हिंदी अगर लिखते हो तो ऊपर की लाइन, ये स्लीपिंग लाइन नहीं बनाओगे तो वो गलत है। और एक बार लिखेंगे। आपको बच्चों ये पूरा ट्रेसिंग करना है, सो आपको एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी। स्टेप बाय स्टेप आप ट्रेस करोगे। आप कैसे लिखोगे? पहले तीसरी लाइन से और पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में आप सीधा लाइन बनाओगे। पहली लाइन से शुरू करके तीसरी लाइन तक सीधा लाइन बनाओगे। फिर जो दूसरी वाली लाइन है उसके ऊपर छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाओगे। दूसरी लाइन के थोड़ा सा ऊपर आपको गोला बनाना शुरू करना है। आप आधा गोला बनाओगे, उल्टा सी, ये आपने शुरू किया। फिर आप नीचे तीसरी लाइन को टच करोगे और फिर थोड़ा सा ऊपर जाके आपको दूसरी लाइन को टच करके स्टॉप होना है, रुक जाना है। उसके बाद में पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनानी है। ये हो गया आपका य। य भी क्या होता है? य से कोई भी पिक्चर शुरू होता है, चित्र होता है? नहीं, वो खाली होता है। वो मात्रांक की तरह यूज़ किया जाता है शब्दों के बीच में, नहीं तो शब्दों के अंत में। बच्चों आपको ये पूरा पेज राइटिंग करना है और यह लिखने की अच्छी तरह से प्रैक्टिस करनी है।
बच्चों, उसके बाद में आपको आपकी हिंदी की ये ग्रीन वाली नोटबुक लेनी है। ये ग्रीन वाली नोटबुक में आप नेक्स्ट पेज ओपन करोगे। नेक्स्ट पेज पे आप लेफ़्ट कॉर्नर में डेट लिखोगे। उसके बाद में हमारा च वर्ग पूर्ण हुआ है, कंप्लीट हुआ है, तो हम वो पूरा लाइन, जैसे हमने क वर्ग ख़त्म होने के बाद में क, ख, ग, घ, अंग साथ में लिखा था, वैसे च वर्ग ख़त्म होने के बाद में हम पूरा लाइन मतलब पांचों व्यंजन साथ में लिखेंगे। च, आपको फिर टू फिंगर स्पेस छोड़ के छ लिखना है, वापस टू फिंगर स्पेस छोड़ के ज लिखना है, अगेन टू फिंगर स्पेस, फिर आप लिखोगे झ, अगेन टू फिंगर स्पेस और उसके बाद में आप लिखोगे ञ। बच्चों, आपको ये पूरा पेज भर के ये जो व्यंजन है वो लाइन में लिखने की प्रैक्टिस करनी है। सो आपको वो लाइन से याद रह जाएगा, जैसे कि च, छ, ज, झ, ञ, फिर वापस च, छ, ज, झ, ञ, ऐसे लिखते जाना है। पहले पूरा च लिख लिया, उसके बाद में पूरा छ लिख लिया, वैसे नहीं करना है। आपको पूरी लाइन याद रखनी है। इसके लिए आप लाइन से बोलोगे और लाइन से लिखते जाओगे, वो भी करेक्ट फॉर्मेशन के साथ में। मुझे आशा है बच्चों आपको नया व्यंजन य और च वर्ग समझ में आया होगा। धन्यवाद।